नमस्कार, apki_jan_adalat_news से मैं हूं rajabhaiya_pal और आज apki_jan_adalat_news पर एक ऐसा इंटरव्यू लेकर के आए हैं जो निश्चित रूप से मोटिवेशन देता है। मोटिवेशन इसलिए कि जब हमारी आर्थिक स्थिति कमज़ोर हो जाती है और ऐसे में कोई घटना घट जाती है तो हमारी हिम्मत टूट जाती है और हिम्मत किस तरीके से बढ़ती है, और आज उसी स्टोरी पर हम बात करने जा रहे हैं कि हमारे बीच में है राधिका पाल, जो कि इनका आज से ठीक दो चार साल पहले खतरनाक एक्सीडेंट हुआ था, जिसमें इनका एक पैर बुरी तरीके से कहा जाए तो ऐसा लग रहा था कि अब ये कभी चल नहीं पाएंगी, क्योंकि और ऑपरेशन के लिए पैसे भी जुटाने में बड़ी दिक्कत हो रही थी। तो apki_jan_adalat_news पर हम मोटिवेशन के तौर पर इन्होंने अपना जो पैसे इकट्ठे किए हैं, एक वीवो ऐप चलता था, अभी कुछ ही देर पहले बंद हुआ है, भारत सरकार ने उस पर बैन लगाया है, लेकिन वीवो के माध्यम से इन्होंने अपने पाँच लाख फॉलोवर तैयार किए। तो apki_jan_adalat_news पर जो मोटिवेशन आपको अब मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं पाँच लाख लोगों का जो परिवार इन्होंने तैयार किया है, तो कैसे क्या हुआ वो घटना के बारे में राधिका पाल हमारे साथ जुड़ रही हैं। तो राधिका पाल जी, apki_jan_adalat_news में आपका स्वागत है। राधिका पाल जी, सबसे पहले तो हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि आपका एक्सीडेंट कब हुआ था?
मेरा एक्सीडेंट दो हज़ार सोलह में हुआ था, कोरोना हाईवे पर हुआ था और मेरा कंडीशन बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी कि मेरे कोई उम्मीद नहीं था बचने का, पर पता नहीं भगवान को मेरा अभी जाना मंजूर नहीं था, इसलिए हम बच गए ऊपर वाले की कृपा से। और हमारे जो फैमिली है उन्होंने हमारा बहुत सपोर्ट किया और हमारे हस्बैंड ने बहुत ज़्यादा मेरा मेरी मदद की है और मेरा बहुत साथ दिया। उनकी वजह से आज हम अपने पैरों पे चल पा रहे हैं। तो उनने हमारा बहुत ज़्यादा साथ दिया है, मैंने जो भी किया। और मैं we go video पर ऐप बनाती थी, जिस पर वीडियो बनाती थी, जिस पर हमारे पाँच लाख फॉलोवर थे और मेरे सारे फॉलोवर, मेरे जो भाई बहन, वो मुझे बहुत मदद की है। मेरी आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब थी, जिसकी वजह से हमारे कुछ ऑपरेशन हो नहीं पा रहे थे और रुके हुए थे, तो सब लोगों ने मुझे आर्थिक मदद दी है। फ़ोन से ऑनलाइन जो भी उन पे बनाया तो उन्होंने सबने मेरी हेल्प की है और सभी ने मेरा साथ दिया है, जिसकी वजह से मेरी हिम्मत बढ़ी और मेरा ऑपरेशन हो पाया है, जिसकी वजह से आज मैं चल पा रही हूँ। तो ये सब मेरे फॉलोवर की वजह से हुआ है। जो मेरे भाई बहन हैं, जो दुनिया में फैले हुए हैं, पूरे भारत में सारे स्टेट से मेरे फॉलोअर हैं, जो मैं उन्होंने मेरी हेल्प की है सभी जगह से, बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश और सभी जगह से मेरी हेल्प की है। गुजरात से भी कुछ मेरे फॉलोअर, सब ने मेरी बहुत हेल्प की है और थोड़ा थोड़ा जो भी योगदान उनसे बना है उन्होंने किया है मेरा, और मेरा ऑपरेशन हो पाया है, जिसकी वजह से अभी मैं थोड़ा थोड़ा चल पा रही हूँ और आगे मैं सही हो जाऊँगी। मेरी स्थिति इतनी ख़राब थी कि मेरा पैर निकालने की नौबत आ गई थी, पर मैं भगवान की दुआ से अभी मैं मेरा पैर खुद का है और मैं अभी थोड़ा थोड़ा चल भी रही हूँ। ये सब सब मेरे फॉलोअर की वजह से हुआ है और मैं अभी थोड़ा चल रही हूँ।
राधिका पाल जी, आज इस तरीके से apki_jan_adalat_news पर जो मोटिवेशन इंटरव्यू है उसका क्लू यही है कि जो जब आपके पास पैसे नहीं थे तो आपके मन में ये कैसे ख्याल आया कि हमें वीवो पर अब वीडियो बनाना चाहिए जिससे हम पैसे कमा सकते हैं, कैसे ख्याल आया ख्याल आया?
ये मेरे एक भाई हैं, वहाँ रहते हैं जहाँ हम ग्वालियर में रहते हैं। हम इस वहीं पे स्टडी कर रहे थे, जी एन एम कर रहे थे, हम नर्स की जो पढ़ाई होती है वो कर रहे थे। तो वहीं हम जा रहे थे तो रास्ते में मेरा एक्सीडेंट हो, हो गया था जाते टाइम। तो बहुत सारा पैसा लग चुका था, बहुत ज़्यादा पैसा लग चुका था। तब एक भाई हैं मेरे ग्वालियर में, तो उन्होंने मुझे बताया ये ऐप, जिससे मैंने चलाना शुरू किया और मैंने उससे मदद मांगी सब लोगों से और बहुत सारे भाई लोगों ने मेरी मदद भी की है।
जी तो राधिका पाल जी, जिस तरीके से अब वीवो पर बैन लग गया है तो अब आप कैसे आप पैसे कमा रही हैं?
अभी अभी थोड़ा यूट्यूब पे मैंने चैनल बनाया है vadan_singh_pal के नाम से, तो अभी शुरू शुरू में अभी थोड़ा वो कम चल रहा है, इसकी वजह से हम आप लोगों से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरा साथ दें।
जी जी राधिका पाल जी, तो वीवो पर आपके पाँच लाख फॉलोवर थे, तो आपको लग रहा है कि यूट्यूब पर भी आपके पाँच लाख फॉलोवर हो सकते हैं क्या?
बिल्कुल हो सकते हैं, क्योंकि मेरे बहुत सारे फॉलोअर्स हैं जिनका फ़ोन भी आता है हमारे पास, कि पूछते भी हैं कि आप कहाँ पर वीडियो बनाते हैं। तो इसलिए अभी मैंने उन लोगों को शेयर नहीं किया है, तो आगे चल के मैं उनको शेयर करूँगी, जिससे मेरे फॉलोअर्स फिर से मुझसे जुड़ सकते
तो आप आपका वीडियो में क्या रहता है, मतलब क्या आप उसमें दिखाती हैं मोटिवेशन?
हैं। मेरे वीडियो में जो भी रियलिटी होती है वही दिखाते हैं हम लोग।
जी तो राधिका, आपको लगता है कि यूट्यूब पर वीडियो डालने से भी हमारी आर्थिक स्थिति मजबूत हो सकती है?
हाँ बिल्कुल, हमारा जो ये सोशल मीडिया है उस पर बहुत सारे ऐसे भाई, बहुत सारे बहन हैं जो लोगों की हेल्प करते हैं और आपकी जो मजबूरी है उसको समझते हैं और आपकी बिल्कुल आर्थिक स्थिति खराब भी हो तो भी आपकी आर्थिक रूप से भी मदद करते हैं।
तो आज आज आपके साथ आपके आज कार्यक्रम है, आपकी बहन की शादी में शादी में आपकी फॉलोअर भी आए थे क्या?
हाँ बिल्कुल, मेरी बहन की शादी में मेरी ये अमन दीदी है जो उरई से आई थी।
फॉलोअर थी वो आज हमारे बीच में उरई से आए हैं, दोनों ही गेस्ट हैं और आज राधिका की बहन जी की शादी में वो पहुंची हैं। और वीवो पर जब वीडियो जब इन देखा था जिनके पैर का बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ था, जो हम आपको अभी दिखा नहीं पाएंगे, और उस समय जब इनकी हिम्मत टूट रही थी तो वीवो के सबसे पहले फर्स्ट फैन इनके आप उनका पर्चा मैं आपके सामने बहुत जल्द वो अपना खुद पर्चा देंगी। अब हम अमन से बात करते हैं जो इनकी फर्स्ट फॉलोवर थी वीवो की, जो कि वीवो अब बंद हो चुका है लेकिन यूट्यूब पर उनका चैनल आ गया है। तो सबसे पहले जो उरई से जब गेस्ट आए, क्या नाम है आपका?
अमन पटेल।
अमन जी, क्या आपने इनका कौन सा वीडियो देखा था?
मैंने इनका एक्सीडेंट वाला वीडियो देखा था जिसमें इनका पैर बहुत तरह बहुत बुरी तरीके से फ्रैक्चर हो चुका था। उसमें ये सपोर्ट के लिए हमेशा बोलती रहती थी, तो मुझे वो अच्छा लगा, मैंने तभी से इनको फॉलो किया।
तो राधिका और इनके हस्बैंड को देखते हुए कैसा लगा आपको कि आज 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 जो देखने को मिलता है कि लोग जब ऐसे उसमें साथ नहीं देते हैं?
नहीं, मुझे राधिका राधिका के हस्बैंड को देखते हुए बहुत अच्छा लगा है और इनके हस्बैंड ने इनको बहुत सपोर्ट किया आज के इसमें दौर में, तो अच्छा लगा।
जी, तो आपके साथ आपके हस्बैंड भी आए हैं, कैसा लगा आपको?
हाँ,
मतलब
हिम्मत की दाद देनी पड़ेगी दोनों आदमियों को।
जी जी
इतनी अच्छी जोड़ी है, इतने अच्छे से सपोर्ट करने वाले इस ज़माने में कहाँ है।
जी जी
आपका हौसला, हम बड़े भाई राधिका जी के हस्बैंड को धन्यवाद देना चाहते हैं। ऐसी बुरी मुसीबत में उन्होंने साथ नहीं छोड़ा, पूरी हिम्मत जुटाई। बाकी हम लोग तो थे ही हौसला बढ़ाने के लिए, सारे फॉलोवर थे। अच्छा लगा आपका हौसला देख के कि आज आप दोनों पैरों सही है, अच्छी खासी चल रही हैं। भगवान से दुआ है कहीं कोई दिक्कत नहीं।
जी। क्या नाम है आपका?
शीलू पटेल पड़री।
हाँ, तो इस समय सीलू पटेल जी हमारे साथ जुड़े हुए थे जो कि अमन के हस्बैंड हैं। जब राधिका जी का एक्सीडेंट हुआ था तो उस समय इनकी आर्थिक स्थिति बहुत ख़राब थी उस समय, और आर्थिक स्थिति को देखते हुए फॉलोवर थे वीवो पर, तो उन्होंने उनको बहुत आर्थिक मदद की है। और जहाँ तक है अमन जी ने उनको पूरा प्रोत्साहन दिया, उनकी हिम्मत बांधी कि आप निश्चित रूप से सब लोगों की दुआएं आपके साथ हैं, बहुत जल्द आप स्वस्थ हो जाएंगे। अमन जी कुछ कहना चाहेंगे हमारे दर्शकों के लिए?
और मैं इन दो राधिका को और विनोद को देखते हुए तो यही कहेंगे कि इन दोनों जैसे लाइफ पार्टनर हो तो ज़्यादा अच्छा है। ऐसा हस्बैंड मिले जो हमेशा लाइफ में हेल्प कर सके, सपोर्ट करे।
नज़दीक से बना लीजिए। जी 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 मुलाकात कराएंगे राधिका के जो हस्बैंड हैं विनोद पाल जी से बात कराएंगे, और जब इनका जो एक्सीडेंट हुआ था किस तरीके की घटना घटी थी उस पर हम बयान हम बातचीत करने जा रहे हैं। विनोद पाल जी, ये कब एक्सीडेंट हुआ था आपको?
एक्सीडेंट हुए हुए हमारे चार साल हो चुके हैं और चार साल में हमने एक एक चैनल था, जैसे कि टिकटॉक रहता है, ऐसे एक वर्जन था we go video app.
जी
Actually अभी वो सरकार ने बैन कर दिया तो बंद हो गया, पर हम अभी यूट्यूब चैनल पे हैं, तो उस पर अगर देख सकते हैं हम लोगों को तो vadan_singh_pal के नाम से आईडी है, तो हमारे वीडियो कभी हमारे लाइफ के बारे में डाले जाते हैं तो देख सकते हैं।
जी हम्म
और हम बता दें कि यूट्यूब के जो हमारा चैनल था we go का, तो उसमें से हमें बहुत अच्छे दोस्त और बहुत अच्छी फैमिली मिली, जैसे कि कोलकाता है और यहाँ के भी हमारे बहुत सारे दोस्त हैं दूर दूर से, तो हमारे सभी स्टेज में हमारे बहुत सारे दोस्त हैं दूर दूर से, तो हमारे सभी स्टेज में मतलब हमारे एक दो दोस्त हैं और ऐसे करके चार पाँच लाख फॉलोवर्स थे हमारे, तो बहुत अच्छा लगता है हमें। और हम सबसे बताएं कि हमारे सबसे अच्छे फॉलोवर्स हैं जो हमारे भाई हैं, और ये हमारी अमन दीदी हैं, तो ये उरई से पधारे हुए हैं, इनकी बहन की शादी है, सिस्टर की छोटी, और सारे गेस्ट आने वाले हैं हमें अभी जो भी हैं लेट हैं तो कुछ समय में आएंगे। तो ये बताता हूँ कि दोस्तों क्या होता है, जब भी कितनी बड़ी परेशानी हो या कोई भी समस्या हो तो उससे है ना मुकाबला करना चाहिए, जैसे कि हम लोगों ने किया और हमारे फॉलोवर्स ने देखा होगा, तो उस मुकाबला करें।
किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है कि मंजिलें उन्हें नहीं मिलती जिनके ख्वाब बड़े होते हैं, बल्कि मंजिलें उन्हें मिलती हैं जो जिद पर अड़े होते हैं।
और जो भी ये हिम्मत देने वाला, साथ देने वाला, बहुत सारे लोग अपना साथ देंगे, बहुत सारे कुछ भी बोलेंगे तो उसकी टेंशन मत करें, परवाह नहीं करें, बाकी उस पर डटे रहें।
किसी ने।
बाकी का सब अच्छा ऊपर वाला करने वाला है ये।
नहीं विनोद पाल जी, हमारा जो आप सीधा apki_jan_adalat_news के दर्शकों को बताना चाहते हैं ये इंटरव्यू क्यों लिया गया है। क्या है कि वीवो था, वीवो पर इनके जो फॉलोवर्स थे, जो बड़ी संख्या में जो फॉलोवर बने हुए थे, तो उनका मुख्य कारण ये था कि जब इनका दोनों का एक्सीडेंट हुआ था, बहुत ख़तरनाक एक्सीडेंट हुआ था, जो जो उनकी इलाज कराने के लिए इनके पास पैसे नहीं थे, तो लोगों ने इनकी मदद की है एक भावना को देखते हुए। तो उस विषय को लेकर के आप किस तरीके के लोगों ने मदद की है?
हाँ, मदद हमारी हरी हर प्रकार से की है, जैसे कि पैसों से लेके, और सबसे बड़ा होता है दुआएं, दवा से ज़्यादा दुआएं काम करती हैं।
जी जी
तो जो राधिका है, इनका पैर पूरा नाइन्टी परसेंट ख़त्म हो गया, मतलब नाइन्टी नाइन परसेंट ख़त्म हो गया था।
हम्म
तो ये सब दुआओं का असर है कि चार साल से चल पाई, वो सब दुआओं का ही।
हम्म
हम तो सबसे बड़ा वही है हमारे लिए कि सबसे लोगों ने हमारे लिए बहुत कुछ किया कि जो उनका कर्ज जीवन में कभी हम चुका नहीं सकते।
हम्म हम्म
और अभी भी है हमारे पास यूजर्स भी हैं, फॉलोवर्स भी हैं, बस उनकी दुआओं के हिसाब से सब बढ़िया है भगवान की कृपा से।
जी
आप भी संघर्ष करें, कोई भी परेशानी आए उसका डट के मुकाबला करें।
जी तो आ, ये दुआओं का वो था राज, और दुआओं की वजह से ही आज ये अपने पैरों पर खड़ी थी, जो कि इनका पैर जो लगभग लगभग वो गंवा चुकी थी, लेकिन आज ये दोनों पैर पर ये लोग खड़े हैं। आर्थिक स्थिति कमज़ोर होने के बाद लोगों ने इस तरीके से दुआएं की हैं, तो आज स्पष्ट जाहिर होता है। तो आज ये इंटरव्यू भी इसलिए लिया गया है। उत्तर प्रदेश से हमारे बीच में दोनों ही शख्सियत हमारे बीच में मौजूद हैं, जो आज राधिका के फॉलोअर्स भी हैं और राधिका को अपनी छोटी बहन के रूप में देखते हैं। तो apki_jan_adalat_news के इस इंटरव्यू के लिए आप क्या कहना है, आपका जो भी आपका सुझाव है कमेंट बॉक्स में लिखिए। जुड़े रहिए हमारे साथ। नमस्कार।